सो हेलो बच्चा लोग, चलिए स्टार्ट करते हैं। कोशिश करेंगे हम लोग कि कम से कम समय में इस पूरे टॉपिक के फॉर्मूले को रिवाइज कर ले। फॉर्मूले के साथ साथ जो इसका इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है उसको भी हम लोग देखते चलेंगे। सबसे पहले आप इस वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा और इसका पीडीएफ नोट्स भी आपको इसी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, but still I would recommend कि आप इसको सुने, बहुत शॉर्ट टाइम में हम लोग इसको कवर कर लेंगे। चलिए, तो यहाँ पे आप पहले देख सकते हैं this is your capital Q is equal to N into E, which is basically your quantization of charge. N आपका एक इंटीजर होता है, ई आपका इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कूलम्स लॉ की, तो दो पॉइंट चार्ज के बीच में जो आपको फोर्स होता है that is given by K Q one Q two upon R square, जहां पे के को आप लिखते हो one by four pi epsilon naught, और अगर वो किसी मीडियम में है चार्जेस तो आप यहाँ पे ई आर भी लिखते हो, which is basically relative permittivity of medium, और इसी को हम लोग डायइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट के नाम से भी जानते हैं इन द चैप्टर कैपेसिटर, ठीक है। आपको इस एप्सिलॉन की वैल्यू भी पता होनी चाहिए और इसी का वेक्टर फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए। अगर आपके पास दो चार्ज का पोजीशन वेक्टर दिया है और उनके बीच में आपको, आ, फोर्स पूछ रहा है इन वेक्टर फॉर्म, तो आपको इस तरीके से उसे सॉल्व करना आना चाहिए, ठीक है। जहां तक बात करें हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की, तो कुछ स्पेसिफिक डायग्राम है जिसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। पहले सवाल आया है तो हो सकता है अभी भी आ जाए। एक पॉइंट चार्ज की वजह से किसी भी आर दूरी पे आपको जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है that is given by K Q upon R square. इसका यूनिट होता है न्यूटन पर कूलम। पॉजिटिव चार्ज है तो लाइन आपको यहां से दूर जाती हुई होगी, राइट। नेगेटिव चार्ज है तो लाइन इसके अंदर आपको आ रही होगी। अगर आपके पास एक पॉजिटिव एक नेगेटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कुछ इस तरीके से दिखता है, और अगर दोनों ही सेम चार्ज है, दोनों क्या तो पॉजिटिव हो या फिर दोनों नेगेटिव हो, तो इस तरीके से आपको रिपेलिंग नेचर का इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बनता है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं electric field due to line charges, very very important. अब यहां से आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीजें शुरू हो रही है। सबसे पहली बात, चार्ज इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड। जैसा कि आपको पता है कि सिर्फ फॉर्मूला नहीं रटना होता है, कंडीशन के साथ उसको ध्यान में रखिए। यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है। अगर आपके पास एक फाइनाइट लेंथ का वायर है जिसपे आपको lambda coulomb per metre charge distribution density दिया हुआ है आपको, राइट, तो इस पॉइंट पे आपको इलेक्ट्रिक फील्ड हम लोग दो डायरेक्शन में देखते हैं। एक होता है ई परपेंडिकुलर, यानी कि इस ग्रीन वाले वायर के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, और इस ग्रीन वाले वायर के पैरेलल डायरेक्शन में आपको इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है। ये दोनों उसका फॉर्मूला है। थीटा वन थीटा टू क्या होता है उसको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगर आपका सेमी इनफाइनाइट वायर है, यानी कि ऊपर से तो ये इनफाइनाइट है लेकिन यहाँ पे आपको ये वायर फाइनाइट है, नीचे में आपको ये फाइनाइट है, तो आपके पास सिर्फ थीटा टू होगा और जो थीटा वन हो जाएगा, ये वाला जो एंगल होता वो आपको 90 डिग्री हो जाएगा। अब आपके पास ई परपेंडिकुलर ई पैरेलल फिर से है, तो यही फॉर्मूला को यूज करना होता है। This is a general formula. अब आप इसमें थीटा वन की जगह 90 डिग्रीज को सब्सटीट्यूट कर देंगे और जो फॉर्मूला हमें बाई हार्ट याद होना ही चाहिए that is for infinite wire. ऊपर भी इनफाइनाइट, नीचे भी आपको इनफाइनाइट है। किसी डी दूरी पे आपको जो इलेक्ट्रिक फील्ड है सिर्फ आपको परपेंडिकुलर वाला ही पार्ट बचता है, पैरेलल वाला जीरो हो जाता है। यहाँ पे थीटा वन थीटा टू दोनों 90 डिग्री होगा, आपको फॉर्मूला बनेगा टू के लैम्डा बाई डी, जिसे आप lambda upon two pi epsilon naught D से भी याद रख सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं electric field due to a charged ring. यहाँ पे भी आप देख सकते हैं यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है। सेम फॉर्मूला आपको ग्रेविटेशन में भी होता है, जिसका वन शॉट इसी चैनल पे है। ठीक है, इस रिंग के कारण किसी भी एक्स दूरी पे आपको जो इलेक्ट्रिक फील्ड है एक्सिस पे, that is K Q X upon X square plus R square to the power three by two. अब इसमें चीज़ें क्या क्या आपको याद रखनी है जो कि बच्चे को याद ही नहीं रहता है या फिर वो उसको ड्राइव करने बैठेंगे एग्जाम में। पहला कि X equals to plus minus R upon root two पे, यहाँ पे और यहाँ पे आपको इलेक्ट्रिक फील्ड की मैग्नीट्यूड जो है वो मैक्सिमम होती है, आपको मैग्नीट्यूड जो है वो मैक्सिमम होती है। ठीक है, अच्छा अभी यहाँ पे ये मत कंफ्यूज कीजिएगा कि सर आ, ये ग्राफ इसी पॉजिटिव चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के कारण है क्या। ये यहाँ पे जो आपको ग्राफ बना हुआ है, यहाँ पे जो आपको ग्राफ बना हुआ है, दिस इज बेसिकली कंसिडरिंग अगर इसके ऊपर एक नेगेटिव चार्ज होता तो दोनों चीज आपको एक साथ दिखाई गई है। अगर इस पे नेगेटिव चार्ज होता तो इलेक्ट्रिक फील्ड राइट साइड में टुवर्ड्स लेफ्ट होता, इस रीजन में आपको इलेक्ट्रिक फील्ड लेफ्ट डायरेक्शन में होता, इसलिए आपका ग्राफ यहाँ पे नेगेटिव में है। ठीक है, ओके। अच्छा, पहली बात ये हो गया। दूसरा, अगर हम सेंटर की बात करें तो सेंटर पे आपको इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। ठीक है, बढ़िया। Electric field due to a charged disc, इस फॉर्मूले पे हालांकि मेंस लेवल पे सवाल आना बहुत, अ, मुश्किल है, नहीं दे-, देखा जाता है, लेकिन अगर ये डिस्क आपको बहुत बड़ी होती है, एक इनफाइनाइट साइज की होती, तो वो हमें फॉर्मूला पता होना चाहिए, it is sigma upon two epsilon naught, right, for an infinite sheet. Disc ही नहीं, कोई शीट भी होगा लेकिन बहुत बड़ा होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड उसके जो पास में होता है that is sigma upon two epsilon naught. Very very important. इसी फॉर्मूले को हम लोग यूज करते हैं कैपेसिटर में भी। अब आ जाइए electric field due to charge sphere. अब इसमें भी आपके पास दो सिचुएशन बनता है, पहला होता है कंडक्टर और दूसरा नॉन कंडक्टर। तो कंडक्टर के साथ आपको चीज़ ये है, आपका कंडक्टर हॉलो हो या सॉलिड हो उससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि एक कंडक्टर पे चार्ज हमेशा सरफेस पे होता है। तो अगर चार्ज आपका सरफेस पे है तो charge distribution is more और less like a charge on a hollow shell. ठीक है, तो सॉलिड पे भी है तब भी चार्ज तो सरफेस पे ही है। वैसे सिचुएशन पे जहां पे चार्ज आपको सरफेस पे, चार्ज अंदर कुछ भी नहीं है, वैसे सिचुएशन में इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर में जीरो होता है और बाहर में आपको K Q upon R square ही होता है। अगर आपका small R more than capital R है तो यही फॉर्मूला होगा। तो यहाँ पे हम लोग एक टेक्निक याद रखते हैं कि for an outside point we can assume the entire charge to be concentrated at the centre, और इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये रहा आपका इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ, अंदर में इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो और बाहर में इस तरीके से वेरी कर रहा है। और वही अगर हम लोग बात करें कि सॉलिड नॉन कंडक्टर की, नॉन कंडक्टर में आपने चार्ज जहाँ रख दिया वो वहीं पर रहने वाला है। Throughout the solid uniformly distributed अगर चार्ज है, in that case for r less than capital R, यानी कि अंदर में जो आपको इलेक्ट्रिक फील्ड होगा that is K Q small r upon capital R cube, या फिर हमें इसे इस तरीके से भी याद रखना चाहिए rho r upon three epsilon naught, where rho is the charge density, volume charge density, coulomb per metre cube. और बाहर की बात करें तो K Q by R square. तो इसका ग्राफ कैसा होगा, अंदर में इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, देख सकते हैं ना, स्मॉल आर के साथ डायरेक्टली रिलेटेड है ये, तो अंदर में प्रोपोर्शनल और बाहर में इस तरीके से डिक्रीज कर रहा है। सेम ग्राफ आपको होता है कहाँ पे, ग्रेविटी में भी, ठीक है। अच्छा, now this is also very very important. अगर आपका चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म नहीं है तो क्या होगा? अगर हम बात करें फॉर एग्जांपल एक रॉड है जहां पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म नहीं है, तो आप यहाँ पे इंटीग्रेशन का इस्तेमाल करते हैं। आपको अगर पी पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है तो आप पी पॉइंट से एक्स दूरी पे जाते हो इस रॉड पे और डी एक्स लेंथ का एक एलिमेंट लेते हो, और उस डी एक्स लेंथ के एलिमेंट में कितना चार्ज होगा, तो charge density multiplied by d x, और इस डी क्यू चार्ज की वजह से आप इस पी पॉइंट पे छोटा सा इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हो और फिर आप उसको इंटीग्रेट कर देते हो, राइट। अगर आपके पास एक सॉलिड स्फीयर है जिसमें आपको नॉन यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, लेकिन आपको वो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का फंक्शन दिया हुआ है, राइट, रो किस तरीके से वेरी कर रहा होगा, आ, डिस्टेंस एक्स के साथ, वो आपको दे रखा होगा। तो आप इस केस में क्या करते हो, आप एक्स पे जाके डी एक्स लेंथ का, आप एक्स पे जाके डी एक्स लेंथ का, ये आपको डी होगा, डी एक्स लेंथ का आप एक बहुत पतला सा एलिमेंट, एलिमेंटल शेल अज्यूम कर लेते हो, राइट। और फिर आप इस एलिमेंटल शेल में कितना छोटा सा डी क्यू चार्ज होगा आप फिर वो पता करते हो, and then you integrate, then you integrate and find what is the total charge, what is the total charge inside the sphere, inside the sphere, ठीक है। और एक बारी आपने पता कर लिया कि टोटल चार्ज कितना है, तो फिर इस ए पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना होगा तो K Q upon R square कर देंगे, ठीक है, बढ़िया है। अब देखिए इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल, किसी भी आर डिस्टेंस पे एक क्यू चार्ज के वजह से जो पोटेंशियल होता है that is K Q by R. यहाँ पे कंडीशन को ध्यान रखिएगा कि आपको चार्ज पुट करना है विथ साइन, आपको चार्ज पुट करना है विथ साइन, ठीक है। ये आपके पास एक रिंग है, मान लीजिए ये आपका एक रिंग है और रिंग पे आपको कैपिटल क्यू चार्ज है और इसका रेडियस आपको आर दिया हुआ है, बढ़िया। तो इसके वजह से एक्स दूरी पे जो पोटेंशियल होगा that is K Q upon under root x square plus R square, ठीक है। एक शेल है आपके पास अगर मान लीजिए, और शेल पे आपको क्यू चार्ज है और रेडियस आर है, तो अंदर में आपको, अंदर में आपको पोटेंशियल हमेशा कांस्टेंट होता है, अंदर में आपको इलेक्ट्रिक फील्ड भी जीरो होता है, पोटेंशियल होता है के क्यू बाई आर. और अगर बाहरी पॉइंट की बात की जाए यानी कि स्मॉल are अगर आपका रेडियस से ज़्यादा है तो K Q by small R होगा, तो अंदर में पोटेंशियल कांस्टेंट और फिर बाहर में डिक्रीज कर रहा है। सॉलिड की अगर बात करें जहां पे आपको यूनिफॉर्मली चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, उस केस में अंदर में पोटेंशियल का फॉर्मूला आपको ये होता है और बाहर में it is K Q by small R. Graph इसका पहले ये आपको एक पैराबोलिक कर्व है और उसके बाद ये इस तरीके से इनवर्स रिलेशन वाला एक कर्व है, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक Potential Energy, दो चार्ज के बीच में आपको जो Potential Energy होता है सिस्टम का, that is K Q one Q two upon R, ठीक है। कंडीशन क्या है कि आप यहाँ पे क्यू वन क्यू टू की वैल्यू को विद साइन पुट करेंगे, नेगेटिव आता है तो नेगेटिव ही सही, ठीक। सेल्फ एनर्जी, इसके ऊपर सवाल आजकल JEE Mains में आए दिन आ रहे हैं। अगर आपके पास एक शेल जैसा है, यानी कि पूरे सरफेस पे ही यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, तो एनर्जी का फॉर्मूला होगा K Q square upon two R. और अगर आपके पास एक सॉलिड स्फेयर है जहां पे आपको चार्ज थ्रू आउट डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो उसका सेल्फ एनर्जी होता है three K Q square upon five R, ठीक। अब आपको आता है relation between Electric Field and potential, तो ये रहा आपके पास Electric Field. अगर आपको निकालना है तो आप पोटेंशियल के फंक्शन को डिफरेंशिएट करते हो, और यहाँ पे ये del V by del X, del V by del V, del Y, del V by del Z क्या है? So these are called your partial differentiation. For example del V by del X का मतलब होता है you are differentiating, uh, the function v with respect to x keeping y and z as constant, ठीक है। दूसरा अपने पास क्या है equation, del v is equal to minus integral E dot D R. तो ये दोनों आपको इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ई और वी के बीच का रिलेशन का, बढ़िया है। इलेक्ट्रिक डाइपोल क्या होता है? आपके पास एक नेगेटिव चार्ज है, एक पॉजिटिव चार्ज है, separated by a distance small d. तो यहाँ पे Dipole Moment क्या होता है? Charge into separation between them. Dipole Moment का डायरेक्शन क्या होता है? From negative charge to positive charge, यानी लेफ्ट टू राइट आपको इस केस में Dipole Moment का डायरेक्शन होगा। बढ़िया है। अब अगर हम बात करें Electric Field due to a dipole on the axial point, तो एक्सियल पॉइंट के लिए आप ध्यान से देखिएगा, माइनस क्यू है, प्लस क्यू है, सेपरेशन बिटवीन देम हमने यहाँ पे लिया है टू ए दिस टाइम, और डिस्टेंस आर हम मेजर करते हैं सेंटर से। तो सेंटर से अगर आप आर दूरी पे जा रहे हो तो आपको Electric Field का जो फॉर्मूला होता है वो ये होता है। लेकिन हमें जो ज़्यादातर क्वेश्चन ब-, अ, पूछे जाते हैं वो इस कंडीशन पे होते हैं कि आपका ये एक शॉर्ट डाइपोल है, यानी कि जो आर है ना वो बहुत बड़ा है as compare to small A, बहुत छोटा सा डाइपोल है ये आपका। इन दैट केस आपका Electric Field का फॉर्मूला ही बन जाता है two P K upon R cube, right. और Electric Field का डायरेक्शन हमेशा बच्चों को मैं ये बोलता हूं कि सिर्फ फॉर्मूला को याद नहीं रखना है, ये भी ध्यान रखो कि Electric Field का डायरेक्शन क्या होता है। It is always along the direction of Dipole Moment. Dipole Moment आपका लेफ्ट टू राइट है तो आपका Electric Field भी लेफ्ट से राइट की तरफ ही जा रहा होगा, ठीक है। और यहाँ पर Dipole Moment क्या है? Two A Q, charge into separation between the charges. अगर हम बात करें इक्वेटोरियल पॉइंट की, राइट, तो ये आपका जनरल फॉर्मूला है जो कि इवन एनसीईआरटी में भी हम लोग डिफाइन कराते हैं, ठीक है। अच्छा, ये जो डी होगा वो बेसिकली यहाँ पे है, right, this D is over here. D है कि आर है? ओके, तो यहाँ पे बेसिकली एक आर होना चाहिए था, this is suppose to be R, है ना। यहाँ पे कुछ भी नहीं है, इसको हटा दो, इसको भूल जाइए, ठीक है, बढ़िया। तो ये आपका हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला। लेकिन यहाँ पे वही है कि हम इसे शॉर्ट डाइपोल की तरह ही ट्रीट अगर करें तो आपको इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला निकल के आता है पी के अपॉन आर क्यूब, और यहाँ पे डायरेक्शन अपोजिट होता है Dipole Moment के। Dipole Moment लेफ्ट से राइट की तरफ है और इलेक्ट्रिक फील्ड राइट से लेफ्ट की तरफ है, ठीक है। यहाँ पे आपको पोटेंशियल के बारे में भी अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। एक्सियल की बात करें तो एक शॉर्ट डाइपोल के लिए it is P K by R square, और इक्वेटोरियल पॉइंट पे आपको पोटेंशियल जीरो होता है due to a dipole. Electric field at any general point, इस पे आपको जेईई मेंस में सवाल बन सकता है। आप ध्यान से देखिए, आपके पास मान लीजिए एक शॉर्ट डाइपोल है, ये आपका पी हो गया Dipole Moment, और आपसे किसी भी डिस्टेंस आर पे इलेक्ट्रिक फील्ड पूछा जा रहा है और आपको एंगल थीटा दिया है। ऐसे केस में आप इस डाइपोल का कंपोनेंट लेते हो P cos theta and P sine theta. अब ये पी कॉस थीटा के लिए ये पॉइंट एक एक्सियल पॉइंट है, तो electric field due to dipole P cos theta, और इस पी साइन थीटा के लिए ये आपको एक इक्वेटोरियल पॉइंट है, तो E electric field due to P sine theta. अब पी कॉस थीटा की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा आपको एक्सियल वाला formula two P K by R cube, और इक्वेटोरियल के वजह से P K by R cube. इनका रिजल्टेंट होगा आपको नेट इलेक्ट्रिक फील्ड, ये हो गया आपका फॉर्मूला। और ये एंगल अल्फा भी आपसे पूछा जाता है कई बार सवालों में कि एंगल अल्फा क्या है, तो आप लिख सकते हैं tan alpha is equal to E P sine theta upon E P cos theta, right. आप इन दोनों को जब डिवाइड करोगे आपको निकल के आएगा tan theta by two, very very important, right. अब आपने अगर अपने डाइपोल को एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा है तो टॉर्क की बात उठती है और Potential Energy की बात उठती है। टॉर्क होता है पी क्रॉस ई, और इसके ऊपर टाइम पीरियड बेस्ड सवाल आपसे पूछा जाता है, एस एच एम वाला सवाल आपसे पूछा जाता है। और Potential Energy की बात करें तो U is equal to minus P dot E, जहां पे अगर आपका थीटा जीरो डिग्री है तो वो आपको एक मिनिमम Potential Energy सिचुएशन है, minus P E simply. Theta one eighty degree है तो मैक्सिमम है, और थीटा नाइन्टी डिग्री है तो Potential Energy आपको उस केस में जीरो होता है। मिनिमम एनर्जी का मतलब स्टेबल इक्विलिब्रियम, ये वाला अनस्टेबल इक्विलिब्रियम, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स की अगर हम लोग बात करें तो ये आपको दिया जाता है flux is equal to E dot A vector, area vector, right. आपके पास ये गॉस लॉ है, integral E dot D A is equal to Q N upon epsilon naught. ध्यान क्या रखना है कि यहाँ पे जो चार्ज है वो सिर्फ इस गॉसियन सरफेस के अंदर वाले चार्ज को ही हम लोग यहाँ पे काउंट करते हैं, ठीक है। ये आपका गॉसियन सरफेस है, इसके अंदर जो चार्ज है सिर्फ उसी को काउंट किया जा रहा है। Ignore this small R over here, right. और जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है that is due to all the charges, सभी चार्जेस की वजह से आपको ये इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। बढ़िया है। और तो हम फ्लक्स को लिख सकते हैं इस सिचुएशन में Q one minus Q two plus Q three upon epsilon naught, right. अब एक सॉलिड एंगल का कॉन्सेप्ट है, आ, बहुत, आ, रेयरली मेंस में हम लोग इसको एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट एक आइडिया होना चाहिए। Solid angle is equal to 2 pi bracket 1 minus cos alpha, where alpha is the half angle, right. तो इसके ऊपर भी सवाल आपको बनाया जा सकता है टू फाइंड द फ्लक्स, ठीक, ओके।
कंडक्टर के कुछ प्रॉपर्टीज आपको पता होना चाहिए, कोई कॉन्सेप्चुअल या थ्योरेटिकल क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है। फॉर एग्जांपल, कंडक्टर के सरफेस पे ही हमेशा चार्ज रहता है, इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर जीरो होता है, पोटेंशियल कांस्टेंट होता है। Electric field lines on the conductor surface is always perpendicular to it, perpendicular to the surface, right. अगर आपके पास दो कंडक्टर है, दोनों पे डिफरेंट चार्जेस है, दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस है, आपने दोनों को अगर टच कराया है या फिर एक वायर से कनेक्ट कर दिया है, कंडक्टिंग वायर से कनेक्ट किया है, तो दोनों कंडक्टर आपस में चार्ज को शेयर करेंगे जब तक कि दोनों का सरफेस का पोटेंशियल सेम नहीं हो जाता, राइट। अर्थिंग में आप क्या करते हो, आपके पास कोई भी एक बॉडी है, आपने उसको अर्थ कर दिया है, तो अर्थ अर्थिंग करने के कारण उस बॉडी का पोटेंशियल हमेशा जीरो मेंटेन रहेगा। इसके ऊपर भी न्यूमेरिकल बनाया जा सकता है, ठीक है। बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि अगर अर्थिंग कर दिया है तो इसके ऊपर चार्ज हमेशा जीरो होगा, हमेशा जीरो होगा ऐसा जरूरी नहीं, नहीं है, लेकिन पोटेंशियल हमेशा जीरो होगा, that is always true, right. So I hope आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आई हैं। And again I would like to say this is how you revise the concept. आप अपने एंड मोमेंट पे इस तरीके के नोट्स को बना के रखें, और हम आई रिकमेंड कि आप इन नोट्स को भी सिर्फ कॉपी ना करें, समझ समझ के एक या दो, मैक्सिमम दो ए फोर शीट में आप इसको नोट डाउन कर ले, ठीक है। Do subscribe to the channel अगर अब तक नहीं किया है, like the video. Take care, bye bye.